Love you baby episode 22 episode के स्टार्ट में हमें किप्पी को दिखाया जाता है, जो सीढ़ियों से गिर जाता है। वो बहुत ज़्यादा बीमार होता है। वहीं निचन आती है और उसके मुंह पे हाथ रख देती है ताकि योजू को उसकी बीमारी ना लग जाए। वो उसे कहती है, तुम कुछ दिन अपने कमरे में ही आराम करो, योजू का ख्याल मैं खुद रखूंगी। किप्पी कमरे में चला जाता है। निचन सात्सुकी से कहती है, किप्पी बीमार है और हमें योजू का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, इसलिए तुम्हें उसे स्कूल छोड़ के भी आना होगा और उसे वापस भी लेके आना होगा। सात्सुकी कहता है कि मैं ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन निचन उस पर गुस्सा होती है और कहती है, मुझे तो ऑफिस जाना है, इसलिए उसका ख्याल तो तुम्हें ही रखना होगा। योजू भी खुश होती है कि अब से सात्सुकी मुझे छोड़ने जाएगा। सात्सुकी योजू को लेके जा रहा होता है। सात्सुकी आगे आगे चल रहा होता है और योजू पीछे पीछे। योजू भागती है और वो सात्सुकी से कहती है कि किप्पी तो मेरा हाथ पकड़ता था। सात्सुकी भी उसका हाथ पकड़ लेता है और दोनों चलने लगते हैं। योजू सात्सुकी से बातें करती है और कहती है कि किप्पी मेरे से बातें करते करते जाता था और अगर मुझे भूख लगती थी तो वो मुझे कैंडीज लेके देता था। सासुकी उसकी बातों से बहुत ज़्यादा हैरान होता है क्योंकि उसने कभी भी किसी का ख्याल नहीं रखा। वहीं पीछे से एक लड़की भागती हुई आती है। इसका नाम कोबाटा है, जो बहुत ज़्यादा लंबी और बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। ये एक मॉडल है। योजू जैसे ही उसे देखती है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है क्योंकि उसने पहले ही इसका बोर्ड देख लिया था। सासुकी कोबाटा से कहता है कि क्या तुम मेरा एक काम करोगी? कोबाटा बहुत ज़्यादा खुश होती है और कहती है क्यों नहीं। सासुकी कहता है मुझे योजू को स्कूल छोड़ने जाना है और मैं लेट हो जाऊंगा, तो इसके बारे में तुम टीचर को बता देना। कोबाटा खुशी से वहां से चली जाती है। योजू और सब बच्चे खेल रहे होते हैं। सब योजू से पूछते हैं कि तुम क्या बनोगी। पहले तो वो बहुत ज़्यादा सोचती है और कहती है कि मैं बस स्टेशन वाली लड़की बनूंगी और मैं उससे मिल भी चुकी हूँ। सब हैरान होते हैं। कू कहता है वही लड़की जिसके हाथ में जूस होता है। योजू कहती है हाँ। तो उस पर मारिका कहती है कि वो इसका मतलब तुम मॉडल बनना चाहती हो। योजू बहुत ज़्यादा हैरान होती है। मारिका कहती है तुम कभी भी मॉडल नहीं बन सकती। कू कहता है ऐसा क्यों नहीं? तो मारिका कहती है मॉडल तो बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं। योजू कहती है इसका मतलब ये तो इम्पॉसिबल है। वहीं सासुकी स्कूल में आता है और कोबाटा से कहता है क्या तुमने टीचर को बताया था कि मैं लेट हो जाऊंगा? लेकिन वो कोई जवाब नहीं देती। वो अपनी दोस्तों से कहती है कि मैं सासुकी को बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ और जब मुझे उसने काम कहा तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी। और ये भी कहती है कि कल सासुकी के साथ मेरे दो पीरियड्स हैं, मैं तो अभी से सोच रही हूँ कि मैं उसके साथ कैसे रहूंगी। लेकिन उसकी दोस्तें उसे तंग करने लगती हैं और कहती हैं सासुकी को लंबी लड़कियां नहीं पसंद और उसे छोटे बालों वाली लड़कियां पसंद हैं। और उसकी दोस्तें ये भी कहती हैं सासुकी को मॉडलिंग बिल्कुल भी पसंद नहीं है, जिससे कोबाटा बहुत ज़्यादा दुखी हो जाती है। उसकी दोस्तें वहां से चली जाती हैं और कहती हैं कि ये कुछ ज़्यादा ही हो गया। वहीं हमें सासुकी को दिखाया जाता है जो योजू को घर वापस लेके आ रहा होता है। योजू दुखी होती है सात्सुकी कहता है कि क्या किप्पी के बगैर तुम अकेली हो गई हो? योजू कहती है थोड़ी सी। वो जैसे ही पार्क देखती है तो सात्सुकी से कहती है कि मिलके खेलते हैं, लेकिन सात्सुकी कहता है कि मुझे तो वो खेलना ही नहीं आता। तो योजू कहती है मैंने भी नहीं खेलना, और वहां से चली जाती है। वहीं अगले सीन में योजू को दिखाया जाता है जो पेंटिंग बना के लाती है। किप्पी की मॉम उसे देखती है और कहती है तुम इसमें बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई हो। सात्सुकी भी देखता है, लेकिन योजू दुखी हो जाती है क्योंकि किप्पी उसकी बहुत ज़्यादा तारीफ करता था और उसकी हर पेंटिंग को कलेक्शन के तौर पर इकट्ठी करता था। सात्सुकी योजू को कहानी सुना रहा होता है और वो कुछ और बुक देखने लगता है जिसमें पुरानी पिक्चर्स होती हैं और उसमें पिक्चर किप्पी की भी होती है। सात्सुकी योजू को उसकी पिक्चर दिखाता है जब वो किंडरगार्टन में था। योजू सात्सुकी से पूछती है कि किप्पी कैसा लड़का था। वहीं निचन आती है और उसे बताती है कि इस पिक्चर में किप्पी रो रहा था क्योंकि सात्सुकी पैदा हुआ था। किप्पी की मॉम योजू को बताती है कि जब मैंने किप्पी से कहा कि अब तुम बड़े भाई बनने वाले हो तो वो बहुत ज़्यादा रोने लगा और वहां से भाग गया। निचन बताती है कि मैं उसके पास गई और जब वो मेरी बात नहीं मान रहा था तो मैंने उसे एक थप्पड़ मारा। निचन किप्पी से कहती है कि जब तुम भी पैदा हुए थे तब मैं भी इसी तरह रोई थी, लेकिन जब सात्सुकी पैदा होता है तो किप्पी उसे देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। योजू कहती है क्या ये सब कुछ सच है? निचन कहती है तुम किसी को अपने पास नहीं आने देते थे सिवाय किप्पी के। सासुकी जैसे ही ये बात सुनता है वो योजू से कहता है मुझे सैंडबॉक्स में खेलना आ गया है, हम कल ज़रूर खेलेंगे। वहीं अगले दिन स्कूल में योजू पानी पी रही होती है और कहती है मैं बहुत जल्दी जल्दी बड़ी हो जाऊंगी क्योंकि मुझे एक मॉडल बनना है। मारिका कहती है देखते हैं क्या दस साल बाद कौन बड़ा होगा। वहीं अगले सीन में सात्सुकी को दिखाया जाता है जो टीचर के पास खड़ा होता है। टीचर सात्सुकी से कहता है कि आज की तुम्हारी ड्यूटी कुबाटा के साथ है। कुबाटा भाग के कमरे में आती है। सब बच्चे उसके पास जाते हैं और उससे कहते हैं कि तुम बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही हो। तो वो कहती है कि आज मेरा शूट था इस वजह से मैं लेट हो गई हूँ। कुबाटा को फिर से याद आता है कि सात्सुकी को मॉडलिंग पसंद नहीं है। सात्सुकी जा रहा होता है कि कुबाटा उसे पीछे से आवाज़ देती है और उसे आज के लिए सॉरी कहती है और कहती है बाकी बची हुई डायरी मैं खुद कंप्लीट कर लेती हूँ। कुबाटा कहती है कि मुझे लगता है कि मुझे मॉडलिंग छोड़ देनी चाहिए, लेकिन सात्सुकी कहता है कि तुम्हें मुझे ये बात बताने की ज़रूरत नहीं है, बस ये डायरी टीचर को दे देना। और सात्सुकी वहां से चला जाता है। कुबाटा रोने लगती है और कहती है कि काश मैं सात्सुकी को बता सकती कि मैं उसे पसंद करती हूँ। वहीं अगले सीन में हमें सात्सुकी को दिखाया जाता है जो योजू के साथ खेलने आता है। योजू सात्सुकी से कुबाटा के बारे में बात कर रही होती है।
कि वहीं पीछे भाग के कुबाटा आती है। सासुकी पीछे देखता है और कुबाटा नीचे गिर जाती है। वो उठती है और वो डायरी सासुकी को देती है। सासुकी कहता है कि ये डायरी तो तुम्हें टीचर को देनी है। कुबाटा कहती है, मैं तुम्हें पसंद करती हूँ, लेकिन मैं अपनी मॉडलिंग को भी बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ। मुझे पता है कि तुम्हें मॉडलिंग पसंद नहीं है और तुम्हें लंबे बाल भी पसंद नहीं है। सासुकी कहता है कि ऐसा नहीं है कि मुझे मॉडलिंग वाली लड़की पसंद नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि मुझे लंबे बालों वाली लड़की पसंद नहीं है। सासुकी कहता है कि मैं बहुत जल्दी तुमसे लंबा हो जाऊंगा। सासुकी कहता है, तुम ये डायरी ले आई हो, अब कल टीचर मुझे डांटेगा, लेकिन इसकी मुझे कोई परवाह नहीं है। जिससे कुबाटा स्माइल करने लगती है और इससे मेरे चेहरे पे भी स्माइल आ जाती है। आज का एपिसोड यहीं पे एंड होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।